पहले अपने गठबंधन को तो बचाएं। अभी रैली होने वाली थी मध्य प्रदेश में, उस रैली को स्थगित कर दिया। सीपीएम ने अभी तक कोऑर्डिनेशन कमेटी में अपना कोई मेंबर नहीं दिया और सीपीएम खुलेआम कर रही सीताराम येचुरी की बंगाल में कोई समझौता हमारा ममता बनर्जी के साथ नहीं होगा और नहीं केरल के अंदर कांग्रेस के साथ होगा। तो Tejashwi जी क्या करेंगे? वहाँ किसी महिला को ही ओबीसी को टिकट देंगे या किसी दूसरे को देंगे? अगर दूसरे को देंगे तो क्या वो जीत पाएगा, ये जीत पाएगा या जीत पाएगी? तो इसलिए इस जो आरक्षण का जो बिल पारित हो रहा है उसमें किसी प्रकार की ओबीसी समाज पर कोई हकमारी नहीं है।
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। महिला आरक्षण बिल राज्यसभा और लोकसभा से सर्वसम्मति से पास हो गया, लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar और Tejashwi यादव इस पर, अ, बीजेपी की मंशा पर सवाल उठा रहे हैं। हमारे साथ है भाजपा के वरिष्ठ नेता sushil kumar modi जी। सर, nitish kumar तो कहते हैं कि बीजेपी पास तो करवा रही है लेकिन अभी लागू नहीं करवाएगी। अभी
देखिए, nitish kumar और Tejashwi यादव ये लोग चाहते हैं कि मामला कोर्ट में फंस जाए, तो बार बार कह रहे हैं कि इसको तत्काल लागू करो। तो नीतीश जी बताएं कौन सीट आरक्षित होगी, कौन तय करेगा? ये नालंदा होगी कि patna होगा कि मधेपुरा होगा या छपरा होगा, ये कौन तय करेगा? क्या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से आरक्षण दिया जा सकता है, निर्धारण किया जा सकता है? यह काम केवल परिसीमन आयोग ही कर सकता है। देखिए, महिला आरक्षण बिल तो आज पारित हुआ, लेकिन इस देश के अंदर अनुसूचित जाति जनजाति को लोकसभा और विधानसभा में आरक्षण पहले से मिला हुआ है। उनकी सीटों का निर्धारण कौन करता है? ऐसा थोड़ी है कि वायनाड को कल एसटी रिजर्व कर देंगे या महिला आरक्षित कर देंगे। तो ये काम परिसीमन आयोग का है, जिसमें कि रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, इलेक्शन कमीशन के लोग होते हैं, अन्य पार्टियों के लोग होते हैं, और वो तय करते हैं कि फॉर्मूला क्या होगा। और नहीं तो कोई आदमी बदले की भावना से और आप ही की सीट को आरक्षित कर देगा। तो इसलिए देखिए, ये लोग तो चाहते हैं कि मामला कोर्ट में जाकर फंस जाए, लेकिन बीजेपी ने ठोक पीट कर इस बिल को पारित कराया है। और हम लोगों ने ऐसी व्यवस्था की है कि देखिए, 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद जनगणना होगी, जनगणना के आंकड़े आने के तुरंत बाद परिसीमन आयोग का गठन होगा और वो तय करेगा। इस लोगों को थोड़ा धैर्य रखना चाहिए, और नहीं तो जिस तरह से नरसिंहा राव की सरकार ने ऊंची जाति के गरीब लोगों को 10% आरक्षण देने का प्रस्ताव लाया और कोर्ट ने खारिज कर दिया, फिर घर बैठ गए। फिर जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने तब ऊंची जाति के गरीब लोगों को संविधान में संशोधन कर आरक्षण दिया गया। तो इसलिए ये लोग जो कहते हैं बार बार कि जल्द लागू करो, तो वही लोग बताएं ना कि कौन सीट आरक्षित होगी, ये कैसे तय होगा, कौन तय करेगा। तो इसलिए लोगों को थोड़ा धैर्य रखना चाहिए। और जिस नरेंद्र मोदी ने इस बिल को पारित करवाया, वही नरेंद्र मोदी 2029 में महिला आरक्षण देखकर इस देश के अंदर चुनाव कराएंगे। यानी 2024 के बाद भी पाँच साल नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री रहने वाले हैं।
जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh, उनका कहना है कि बीजेपी की मंशा सही नहीं है। 2024 में के लिए जो इंडिया गठबंधन बना है उनके डर से ही इस तरह का बिल लाया गया। वो चाहते तो 2019 में सरकार बनते ही बिल ला सकते थे।
अरे भाई, पहले अपने गठबंधन को तो बचाएं। अभी रैली होने वाली थी मध्य प्रदेश में, उस रैली को स्थगित कर दिया। सीपीएम ने अभी तक कोऑर्डिनेशन कमेटी में अपना कोई मेंबर नहीं दिया और सीपीएम खुलेआम कर रही सीताराम येचुरी की बंगाल में कोई समझौता हमारा ममता बनर्जी के साथ नहीं होगा, नहीं केरल के अंदर कांग्रेस के साथ होगा। अरविंद केजरीवाल ने मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अपने दस दस उम्मीदवार घोषित कर दिए। तो पहले तो अपने गठबंधन को तो बचाइए, तो फिर आपसे डरता कौन है? आपने तो डर का अपने गठबंधन का नाम बदल लिया। क्यों नाम बदल लिया भाई? आप तो यूपीए थे, क्यों नाम बदल लिया? तो डर तो आप गए नरेंद्र मोदी के डर से, और सांप चूहा बिल्ली सब एक, एक पेड़ के नीचे इकट्ठा होने का प्रयास करें, उसमें भी उनको सफलता नहीं मिल रही है।
उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव का कहना है कि ओबीसी और ईबीसी की महिलाओं को अगर हिस्सेदारी नहीं मिलती है तो ओबीसी के जो लोग हैं वो बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी की ईंट से ईंट बजा देंगे।
अरे भाई देखिए, मैंने कहा कि bihar में 40 में 20 ओबीसी समाज के एमपी हैं, तो उन सीटों पर कल पार्टियां किनको टिकट देंगी अगर वो आरक्षित हो गई तो पिछड़े वर्ग को ही देंगी ना जो है। तो पिछड़े वर्गों की हकमारी का सवाल कहाँ पैदा होता है? और लोकसभा और विधानसभा में तो पिछड़े वर्गों की पर्याप्त संख्या है। bihar की विधानसभा ही अगर ले लें 243, तो उस 243 में कम से कम पौने दो सौ लोग होंगे जो ओबीसी समाज से आते हैं। तो संकट ओबीसी का लोकसभा और विधानसभा में नहीं है, वह उनकी संख्या पर्याप्त है। और वो सीटें जब आरक्षित होंगी तो Tejashwi जी क्या करेंगे? वहाँ किसी महिला को ही ओबीसी को टिकट देंगे या किसी दूसरे को देंगे? अगर दूसरे को देंगे तो क्या वो जीत पाएगा, ये जीत पाएगा या जीत पाएगी? तो इसलिए इस जो आरक्षण का जो बिल पारित हो रहा है उसमें किसी प्रकार की ओबीसी समाज पर कोई हकमारी नहीं होने वाली।
बहुत बहुत धन्यवाद। यह भाजपा के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी, दिल्ली से news4nation के लिए मैं धीरज सिंह।